प्यारे बच्चों, नमस्कार। आज हम आपकी पाठ्यपुस्तक वसंत भाग तीन का पांचवा पाठ चिट्ठियों की अनूठी दुनिया पढ़ने वाले हैं। इसे लिखा है श्री अरविंद कुमार सिंह जी ने। अनूठी का क्या अर्थ होता है बच्चों? अनूठी यानी अनोखी या सबसे ही अलग। तो इस पाठ के अंदर लेखक ने हमें चिट्ठियों की एक अलग दुनिया के दर्शन करवाए हैं, जो कि सबसे अलग, सबसे अनोखी और अजीब है। वे हमें बताते हैं कि पत्रों का इतिहास क्या रहा है, आरंभ से लेकर अब तक पत्रों ने अपना सफ़र कैसे तय किया है। इसके बाद लेखक ने हमें इस पाठ के अंदर ये भी बताया है कि मानव सभ्यता के विकास में पत्रों की क्या भूमिका रही है। और उसके बाद संचार के नए साधन आ जाने पर भी पत्रों का महत्व कैसे बना हुआ है। आप लोगों ने क्या कभी किसी को पत्र, चिट्ठी लिखी है? अगर नहीं लिखी तो आपने भाषा की कक्षा में और परीक्षा में चिट्ठी और पत्र ज़रूर लिखे होंगे। आपके पाठ्यक्रम का हिस्सा है पत्र लिखना। तो आप जब किसी को पत्र लिखते हो तो वह अपने ठिकाने पर कैसे पहुँचता है?
हैं।
पत्र आप जब लिखकर लाल रंग के डिब्बे में डालते हो तो वह अपने ठिकाने पर पहुँचने तक सफ़र कैसे तय करता है, जानते हैं आप?
हैं।
तो आइए जानते हैं कि वह सफ़र कैसे शुरू होता है और कैसे पूरा होता है। तो आप पत्र को लिखकर इस लाल डिब्बे में डाल देते हैं, जिसे डाक का डिब्बा या लेटर बॉक्स कहते हैं। उसके बाद डाकघर वाले यदि पास की जगह हो या पास के शहरों का पत्र हो तो उसे गाड़ी द्वारा, दूर का पत्र हो तो रेलगाड़ी द्वारा, और यदि ज़्यादा दूर या विदेश का पत्र हो तो हवाई जहाज़ द्वारा भेजते हैं। फिर उस शहर के डाकघर का डाकिया उस पत्र को लेकर सही पते पर पहुँचा देता है और इस प्रकार आपका लिखा हुआ पत्र अपने ठिकाने पर पहुँच जाता है। बच्चों, आप कभी डाकघर गए होंगे? यदि आप डाकघर में जाएं तो वहाँ अलग-अलग प्रकार के पत्र आपको मिल जाएंगे, जैसे पोस्ट कार्ड, जो कि बहुत ही कम मूल्य का होता है, ताकि इसे कोई भी खरीद कर इस पर पत्र लिखकर पूरे देश में कहीं भी भेज सके। उसके बाद आता है ये हरे रंग का अंतर्देशीय पत्र, जिसे आप पूरे देश में कहीं भी भेज सकते हैं और ये बंद भी हो जाता है ताकि आपकी लिखी हुई बात को कोई पढ़ न सके और वह सुरक्षित रहे। फिर उसके बाद ये नीले रंग का पत्र, जिसे एरोग्राम कहते हैं। यदि विदेश में आपको पत्र भेजना है तो इस पर लिखकर आप पत्र भेज सकते हैं। इसके अलावा बच्चों, आप किसी कागज़ पर पत्र लिखकर उसे लिफाफे में बंद करके भी भेज सकते हैं, लेकिन उसके लिए फिर आपको डाक टिकट लगानी पड़ती है, जिसके चित्र आप यहाँ देख सकते हो। इसके अलावा भी बहुत तरह के अलग-अलग मूल्यों के डाक टिकट होते हैं। इन सब पत्रों और चिट्ठियों की सुविधाओं के अलावा डाकघर के द्वारा आप किसी दूसरे व्यक्ति को पैसे भी भेज सकते हैं। उसके लिए आपको डाकघर से एक मनी ऑर्डर फॉर्म मिल जाएगा। इस पर आप उस व्यक्ति का नाम व पता लिखिए जिसे पैसे भेजने हैं और डाकघर में पैसे जमा करवा दीजिए। बस उस व्यक्ति तक पैसे पहुँच जाएँगे। लेकिन बच्चों, पत्रों की शुरुआत कैसे हुई थी? सबसे पहले पत्र किसने भेजा, कैसे भेजा, कहाँ भेजा? बहुत पुराने समय की बात है, जब यातायात के साधन नहीं होते थे, तो उस समय मनुष्य पक्षियों के द्वारा पत्रों को या संदेशों को एक स्थान से दूसरे स्थान पर भेजता था। इसके बाद राजाओं महाराजाओं ने तेज दौड़ने वाले व्यक्तियों को इस कार्य के लिए प्रयोग करना शुरू किया। इन्हें हरकारे कहा जाता था। उसके बाद फिर घोड़ों और घुड़सवारों को भी भेजा जाने लगा। परंतु बच्चों, पहिए के आविष्कार के बाद संचार सुविधाओं में बहुत तेजी आ गई। जैसा कि आपको पता ही है कि पहिए के आविष्कार के बाद सबसे पहले मनुष्य ने बैलगाड़ी बनाई। फिर उसके बाद धीरे-धीरे हर प्रकार के यातायात के साधन बन गए। पहले सड़क पर चलने वाले यातायात के साधन बने, उसके बाद रेलगाड़ी और फिर समुद्री जहाज़ और हवाई जहाज़।
इन सुविधाओं के आने पर संचार का माध्यम बहुत ही तेज़ हो गया और बहुत शीघ्रता से पत्र एक स्थान से दूसरे स्थान पर पहुंचाए जाने लगे। यातायात के साधनों के विकास के साथ ही हर जगह डाकघर बनाए गए। लोगों को पत्र लिखने के लिए प्रोत्साहित करने के लिए और डाक सेवा को सफल बनाने के लिए विश्व डाक संघ ने कई प्रयास किए। जैसे पूरे विश्व में बच्चों के लिए पत्र लेखन प्रतियोगिताएँ करवाई गईं। स्कूली बच्चों के पाठ्यक्रम में भी पत्र लेखन को जोड़ दिया गया। आगे चलकर तो पत्र लेखन को एक कला माना जाने लगा। परंतु बच्चों, जैसा कि आपको पता है कि आजकल संचार के बहुत से साधन आ गए हैं, जिनकी वजह से संचार की गति या संदेश भेजने की गति बहुत ही तीव्र हो गई है। इसकी वजह से पत्रों की संख्या में भारी कमी तो अवश्य आई है, परंतु आज भी ऐसे बहुत से स्थान हैं जहाँ तक ये आधुनिक सुविधाएँ अभी पहुँच नहीं पाई हैं। वहाँ पर भारतीय डाक विभाग ही चिट्ठियाँ पहुँचा रहा है और लोगों की सेवा कर रहा है। वह फिर चाहे दूर दराज के गाँव हों, जंगली इलाके हों, दूर दूर बसी रेगिस्तान बस्तियाँ या पहाड़ी स्थान हों, या फिर सीमा पर रक्षा करते हमारे फौजी भाई, उन सब के जीवन का आधार और एकमात्र सहारा भारतीय डाक विभाग ही है। बच्चों, यदि हम चिट्ठियों और आजकल के आधुनिक साधनों की तुलना करें तो ये बातें सामने आती हैं। चिट्ठी पाने वाला व्यक्ति इसे पाकर, छूकर प्रसन्नता का अनुभव करता है, लेकिन एसएमएस में अक्सर इस तरह महसूस नहीं होता। चिट्ठी या पत्र को हम जब तक चाहे संभाल कर रख सकते हैं। रख तो एसएमएस को भी सकते हैं, ईमेल को भी रख सकते हैं, परंतु उतना समय नहीं जितना कि पत्रों को रखा जा सकता है। एक और अंतर यह है बच्चों कि एसएमएस और ईमेल आदि पढ़ने के लिए आपको किसी यंत्र यानी फ़ोन, कंप्यूटर इसकी आवश्यकता होती है और इसके अलावा आपके फ़ोन या कंप्यूटर की बैटरी चार्ज होनी चाहिए, इंटरनेट होना चाहिए। तो इन सब बातों पर निर्भर है कि आप एसएमएस पढ़ पाएँगे ईमेल पढ़ पाएँगे या नहीं। लेकिन पत्र के लिए ऐसा कुछ नहीं है। पत्र तो आपको बस निकालना है, खोलना है और पढ़ना है। तो इस तरह हम देख सकते हैं कि चाहे आधुनिक सुविधाओं का भी महत्व है और उनके कई फायदे हैं, लेकिन पत्रों में एक अलग तरह का अपनापन, अपनत्व है जो कि हमें प्रसन्नता प्रदान करता है। पुराने समय में तो जब पत्र ही केवल संचार का एकमात्र साधन होते थे, तब सभी लोग, चाहे वे आम आदमी हों या राजनीति, साहित्य व कला से जुड़े हुए लोग, जैसे बड़े-बड़े नेता, लेखक, पत्रकार, स्वतंत्रता सेनानी आदि, सभी अपने विचारों का आदान-प्रदान पत्रों द्वारा ही करते थे। और इन महान लोगों द्वारा लिखे हुए पत्र उस समय के समाज का आईना है और हमारी जानकारी का एक सशक्त माध्यम। उस समय क्या-क्या घटनाएँ हो रही थी, कैसा माहौल था, इन सब बातों का सही-सही अंदाज़ा हमें इन लोगों के पत्रों द्वारा ही लग जाता है। उदाहरण के रूप में देखिए ये कुछ पुस्तकें जो पत्रों का संग्रह ही हैं, जैसे जवाहरलाल नेहरू जी द्वारा अपनी पुत्री को लिखे पत्रों का संग्रह है पिता के पत्र पुत्री के नाम। फिर है पंत के 200 पत्र, जिसे हरिवंश राय बच्चन द्वारा लिखा गया था। फिर है पत्रों के आईने में दयानंद सरस्वती, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद ने लिखी, और महात्मा और कवि नामक पुस्तक जिसमें गांधी जी और रविंद्रनाथ टैगोर के बीच हुए पत्राचार का संकलन है। बच्चों, जब हमारा देश अपनी आज़ादी की लड़ाई लड़ रहा था तो उस समय बड़े-बड़े नेताओं को देश विदेश से अनेक लोग पत्र लिखते थे और नेता लोग उन सभी पत्रों का उत्तर देने का प्रयास करते थे। यदि ऐसा कोई पत्र किसी व्यक्ति के पास होता जो किसी बड़े नेता ने उसे भेजा होता, तो वह उसे फ्रेम करवा के रखता था और एक प्रशस्ति पत्र के समान मानता था। इन सब नेताओं में सबसे बड़ा उदाहरण है गांधी जी का। गांधी जी को पूरे देश के साथ-साथ विदेशों से भी बहुत से पत्र आते थे।
उन पत्रों पर केवल गांधी इंडिया लिखा होता था और वे जहाँ भी होते उन तक पत्र पहुँच जाते थे, क्योंकि गांधी जी एक बहुत ही लोकप्रिय नेता थे और लोगों को पता होता था कि वे आजकल कहाँ हैं। कहा जाता है कि गांधी जी हर पत्र का उत्तर स्वयं लिखते थे। यदि लिखते-लिखते उनका दायां हाथ दुखने लगता तो वे बाएँ हाथ से लिखना आरंभ कर देते थे। तो इस तरह से हम कह सकते हैं कि पत्रों की संख्या में चाहे कमी अवश्य हो रही है, परंतु उनका स्थान कोई भी आधुनिक साधन नहीं ले सकता। इसके अतिरिक्त व्यापारिक डाक की संख्या भी लगातार बढ़ रही है। तो बच्चों, आज भी करोड़ों लोग खतों और अन्य सेवाओं के लिए भारतीय डाकघरों के दरवाज़ों तक पहुँच रहे हैं और भारतीय डाक विभाग उनकी इन ज़रूरतों को पूरा कर रहा है। तो बच्चों, आशा है आपको ये पाठ बहुत रोचक लगा होगा। पाठ पढ़ चुकने के बाद आइए कुछ अभ्यासों द्वारा पाठ को दोहरा लेते हैं। पहले प्रश्न का उत्तर दीजिए, चिट्ठियों की अनूठी दुनिया पाठ के लेखक कौन हैं? मैं आपको विकल्प बताऊँगी, आपने सही विकल्प चुनना है। पहला विकल्प है कामतानाथ, दूसरा रामदरश मिश्र, तीसरा हरिशंकर परसाई और चौथा अरविंद कुमार सिंह। क्या उत्तर है बच्चों? बिल्कुल सही, अरविंद कुमार सिंह इस पाठ के लेखक हैं। दूसरा प्रश्न सुनिए, पत्र लेखन कला का विकास करने का क्या कारण था? किस कारण पत्र लेखन कला को विकसित किया गया? विकल्प सुनिए, डाक व्यवस्था के सुधार के लिए, दूसरा पत्रों को सही दिशा देने के लिए, तीसरा पत्र संस्कृति विकसित करने के लिए और चौथा ये सभी। सभी उत्तर सही हैं। बताइए सही उत्तर क्या है? सही उत्तर है ये सभी। ये सभी बातें सही हैं। अगला प्रश्न, संचार के आधुनिक साधनों के आने पर भी किन पत्रों की संख्या बढ़ी है? कम होने की बजाय बढ़ी है। विकल्प सुनिए, पारिवारिक पत्रों की या व्यापारिक पत्रों की या व्यक्तिगत पत्रों की या फिर घरेलू पत्रों की। कौन सा उत्तर सही है बताइए? उत्तर सही है व्यापारिक पत्रों की। बिल्कुल सही। अगला प्रश्न, एसएमएस से पत्र के समान क्या प्राप्त नहीं होता? विकल्प सुनिए, लाभ, हानि, संतोष या असंतोष। क्या है बेटा सही उत्तर बताइए? सही उत्तर है संतोष। एसएमएस से हमें पत्र के समान संतोष प्राप्त नहीं होता। अगला प्रश्न, पंडित नेहरू द्वारा अपनी पुत्री इंदिरा को लिखे पत्र किस नाम से प्रसिद्ध हैं? उत्तर के लिए विकल्प हैं नेहरू के पत्र इंदिरा के नाम या पिता के पत्र पुत्री के नाम या पिता के पत्र पुत्र के नाम या फिर इनमें से कोई नहीं। कौन सा विकल्प सही है बताइए बच्चों? पिता के पत्र पुत्री के नाम। जी हाँ, दूसरा विकल्प सही है। अगला प्रश्न देखिए, संदेश भेजने का सबसे पुराना तरीका कौन सा है? विकल्प हैं घुड़सवार, हरकारे, कबूतर या रेलगाड़ी। क्या है आपका उत्तर बच्चों बताओ? सही उत्तर है कबूतर। बिल्कुल सही। अगला प्रश्न देखिए, चिट्ठियाँ विरासत क्यों हो सकती हैं? पहला विकल्प, ये पुरानी हैं। दूसरा, इन्हें सहेज और संजो कर रख सकते हैं। तीसरा, इन्हें सहेज और संजो कर नहीं रख सकते हैं। चौथा, यह बहुत काम आती हैं। कौन सा उत्तर सही है बताइए? इन्हें सहेज और संजो कर रख सकते हैं। बिल्कुल सही बताया आपने। अब बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर, जो है, कौन से नेता थे जो हर पत्र का उत्तर स्वयं लिखते थे? इसके लिए विकल्प हैं जवाहरलाल नेहरू, रविंद्रनाथ टैगोर, महात्मा गांधी या इनमें से कोई नहीं। सही उत्तर क्या है बच्चों?
उत्तर है महात्मा गांधी। सही। अगला प्रश्न, भारतीय डाक विभाग क्या कार्य करता है? पहला, दूर दराज के इलाकों में चिट्ठियाँ पहुंचाना। दूसरा विकल्प, गरीबों के घरों तक मनी ऑर्डर पहुंचाना। तीसरा, लोगों को आपस में जोड़ना। या चौथा विकल्प, ये सभी। बताइए कौन सा विकल्प सही है? ये सभी। जी हाँ, ये सभी विकल्प सही हैं, इसलिए हमारा सही विकल्प होगा चौथा। अगला प्रश्न है, सबसे कम मूल्य के पत्र को क्या कहते हैं? विकल्प सुन लीजिए, एरोग्राम, अंतर्देशीय पत्र, पोस्ट कार्ड या मनी ऑर्डर। क्या है आपका उत्तर? उत्तर है पोस्ट कार्ड। बहुत अच्छे बच्चों, चलिए अगली गतिविधि करते हैं। अब मैं आपको कुछ विशेष बातें बताऊंगी और हम उस पर चर्चा करेंगे। पहली बात है बच्चों, आपने सुना होगा पिन कोड। पिन कोड क्या होता है और इसका प्रयोग क्यों होता है? आप ये चित्र देखिए, पोस्ट कार्ड पर पिन कोड लिखने की जगह बनी हुई है। पिन कोड का मतलब होता है पोस्टल इंडेक्स नंबर। ईमेल के आने से चिट्ठियों का चलन कम हुआ है, इससे पिन कोड का प्रयोग भी सीमित हो गया है। कुरियर सर्विसेज ने पिन कोड का प्रयोग जब से शुरू किया, तब से पिन कोड का महत्व फिर से साबित हुआ है। पिन कोड बड़े ही काम का नंबर होता है बच्चों। छह नंबरों को मिलाकर बनाया गया ये कोड आपके एरिया की पूरी जानकारी देता है। इसका हर नंबर किसी खास एरिया के लिए ही बनाया गया है। इस जानकारी की मदद से पोस्ट ऑफिस वाले सही जगह पर चिट्ठियाँ या पैकेट पहुँचा देते हैं। अच्छा, साहित्य में भी हमें कई ऐसे उदाहरण मिलते हैं जब लेखक या कवि अलग-अलग वस्तुओं को संदेशवाहक बनाते थे। उदाहरण के लिए संस्कृत साहित्य में महाकवि कालिदास ने मेघदूत नामक महाकाव्य में मेघ अर्थात बादल को संदेशवाहक बनाकर अपनी प्रेमिका के पास भेजा था।
इसके अलावा आपने देखा व सुना होगा कि पक्षियों को संदेशवाहक बनाकर अनेक गीत भी लिखे गए हैं। आपने फ़िल्मों के तो कई ऐसे गीत सुने होंगे। याद करिए कुछ ऐसे गीत और गुनगुनाइए। बच्चों, हमारे इस पाठ के बाद भी केवल पढ़ने के लिए श्री रामदरश मिश्र द्वारा लिखी गई एक कविता दी गई है, जो चिट्ठियों पर आधारित है। आइए इसे पढ़ते हैं। चिट्ठियाँ। लेटर बॉक्स में पड़ी हुई चिट्ठियाँ। अनंत सुख दुख वाली अनंत चिट्ठियाँ। लेकिन कोई किसी से नहीं बोलती। सभी अकेले अकेले अपनी मंजिल पर पहुँचने का इंतज़ार करती हैं। कैसा है ये एक साथ होना? दूसरे के साथ हंसना न रोना। क्या हम भी लेटर बॉक्स की चिट्ठियाँ हो गए हैं? तो कैसी लगी कविता आपको बच्चों? आपका क्या विचार है इस बारे में? क्या हम भी लेटर बॉक्स की चिट्ठियों की तरह हो गए हैं? इकट्ठे तो हैं, परंतु एक दूसरे से बोलते नहीं, पास होकर भी दूर हैं। विचार कीजिएगा इस पर। आइए अब हम कुछ व्याकरण से संबंधित अभ्यास करते हैं। हमने पाठ में कुछ ऐसे शब्द देखे जिनके आगे या पीछे कुछ शब्द या शब्दांश जोड़कर नए शब्द बनाए गए हैं, जैसे पत्र जोड़कर, समाचार पत्र, प्रशस्ति पत्र। ऐसे और भी शब्द सोचिए जैसे प्रार्थना पत्र, निमंत्रण पत्र, दैनिक पत्र आदि। आप ऐसे और उदाहरण सोचिए और उन्हें एक कॉपी में लिखिए। फिर ये शब्द बनाए गए थे जैसे व्यापारिक। यहाँ व्यापार शब्द में एक प्रत्यय जोड़ा गया है। प्रत्यय बच्चों वे शब्दांश होते हैं जो शब्दों के पीछे लगकर उनके अर्थ में बदलाव या विशेषता लाते हैं। एक प्रत्यय के अन्य उदाहरण देखिए। स्वभाव में यदि हम एक शब्द जोड़ दें, एक प्रत्यय जोड़ दें, तो वह बन जाता है स्वाभाविक। उसके बाद देखिए प्रकृति। प्रकृति के पीछे एक लगाने से प्राकृतिक बन जाता है। फिर शब्द देखिए संस्कृति।
संस्कृति में यदि हम इक जोड़ दें तो यह बन जाता है सांस्कृतिक। फिर एक शब्द है सप्ताह। सप्ताह के पीछे इक लगाने से क्या बनेगा बताइए? साप्ताहिक। हाँ जी। उसके बाद शब्द है समाज। समाज के पीछे एक जोड़िए, क्या शब्द बनेगा? सामाजिक। और एक और शब्द है जीव। जीव के पीछे यदि हम एक जोड़ दें तो शब्द बन जाता है जैविक। बच्चों, आप देख रहे हो ध्यान से कि प्रत्यय जोड़ने पर वर्तनी में बदलाव आ जाता है। जैसे स्वभाव में एक जोड़ा तो स्वाभाविक बन गया, प्रकृति में एक जोड़ा तो प्र के बाद आ की मात्रा लग गई, प्राकृतिक बना। इसी प्रकार दूसरे शब्दों में भी अंतर आ गया है। आप ऐसे कुछ अन्य शब्द बनाइए। मैं आपको शब्द बताती हूँ, उनमें एक प्रत्यय जोड़कर आप उनसे नए शब्द बनाइए और इसे भी आप अपनी कॉपी में लिखिए। शब्द जो मैं आपको दे रही हूँ वे हैं इतिहास, विज्ञान, नीति और अंतर। बनाइए एक प्रत्यय जोड़कर नए शब्द। चलिए अब अगली गतिविधि देखते हैं कि क्या है। बच्चों, दो स्वरों के मेल से भी हम नए शब्दों का निर्माण कर सकते हैं। इसे हम संधि कहते हैं। उदाहरण के लिए देखिए, रवि जमा इंद्र बन जाता है रवींद्र। यहाँ पर छोटी ई और छोटी ई मिलकर बड़ी ई हुई है। इसे हम दीर्घ संधि कहते हैं। ह्रस्व स्वर यानी छोटी मात्रा के आगे ह्रस्व स्वर या दीर्घ स्वर लगने से दीर्घ संधि बनती है। इसके और उदाहरण देखिए। महा जमा आत्मा बन जाएगा महात्मा। आप भी साथ साथ उत्तर देने की कोशिश करिए। अगला शब्द देखिए, संग्रह जमा आल्य, क्या बनेगा बताइए? संग्रहालय। बिल्कुल सही। अगला शब्द देखिए, हिम जमा आल्य, बनाइए झट से, क्या शब्द बनेगा? हिमालय। बहुत अच्छे। आगे चलते हैं, गुरु जमा उपदेश, क्या बन जाएगा बच्चों? गुरुपदेश।
आगे है विद्या जमा आल्य, क्या बना? विद्यालय। आप अपनी किताब से अन्य उदाहरण ढूंढकर एक सूची बनाइए। और बच्चों, आपको मैंने जिस जिस तरह के नए शब्द बनाने को कहा है, आपको सिखाए हैं, वे सब आप बनाइए और सुंदर लिखाई में उन्हें लिखिए। तो बच्चों, हमारा पाठ यहाँ पर पूर्ण होता है। एक काम और है जो आपने करना है और मुझे आशा है आपको ये काम करके बहुत खुशी मिलेगी। आपको डाकघर में जाना है, अपने मनपसंद का कोई भी पत्र खरीदना है और घर आकर अपने किसी प्रिय व्यक्ति को एक प्यार भरा पत्र आपको लिखना है। फिर उसके बाद आप डाकघर में जाकर उसे डाल कर आएंगे और पत्र भेजने के बाद आपको इंतज़ार करना है। उसका उत्तर अवश्य आएगा, जल्दी ही आएगा। आप उसका इंतज़ार करिए और जब आपको उत्तर प्राप्त होगा तो आप देखिएगा कि आपको कितनी खुशी मिलती है। ठीक है बच्चों, तो अब मैं चलती हूँ, फिर मुलाकात होगी। नमस्कार।